Hello good morning and welcome back friends, आप देख रहे हैं Pacer Education YouTube channel. आज की इस वीडियो में बात करेंगे 12 जनवरी से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बनती हैं सारे इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। साथ ही काफ़ी सारे एक्स्ट्रा फैक्ट भी यहाँ पर डिस्कस करेंगे। सो पूरे लेसन को ध्यान से और लास्ट तक आप जरूर देखिएगा। इसकी पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में से। तो देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे जो लास्ट वीडियो की क्विज थी आपके लिए। क्वेश्चन था कि ग्लोबल रेमिटेंस फ्लो रिपोर्ट 2021 में सर्वाधिक रेमिटेंस प्राप्त करता कंट्री कौन सा है? तो करेक्ट आंसर आपका इंडिया था, डी वाला ऑप्शन भारत। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं यहाँ पर आज की current affairs की। पहला अपडेट आपके सामने है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय प्रकृति संरक्षण संघ, जिसको शॉर्ट में आप कहेंगे IUCN, इसने किसको अपनी रेड लिस्ट में लुप्त प्राय की श्रेणी में वर्गीकृत किया है? तो जो रेड सैंडलवुड है, या आप इसे कह सकते हो हिंदी में रक्त चंदन, ठीक है, इसको हाल ही में जो IUCN है इसने अपनी लुप्त प्राय की श्रेणी जो है इसमें शामिल कर लिया है। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला अपडेट देखिएगा यहाँ पर, किसने भारत में गतिशील रूप से बदलते वित्तीय परिदृश्य को ध्यान में रखते ध्यान में केंद्रित करने के लिए एक आंतरिक फिनटेक विभाग की स्थापना की। देखिए यहाँ पर भारत में गतिशील रूप से बदलते वित्तीय जो परिदृश्य है उस पर ध्यान केंद्रित करने के लिए जो यहाँ पर हमारा भारतीय रिजर्व बैंक है आरबीआई, इसने इस फिनटेक विभाग की स्थापना की है। थोड़ा सा डिटेल्स में जानेंगे। सबसे पहले तो यहाँ पर देखिएगा जो फिनटेक है, ये फिनटेक विभाग है, ये आरबीआई द्वारा स्थापित किया गया है हाल ही में। यहाँ पे आरबीआई ने भुगतान और निपटान प्रणाली विभाग और जो केंद्रीय कार्यालय के जो फिनटेक डिवीजन है इसको शामिल करके एक फिनटेक के लिए अलग आंतरिक विभाग वित्तीय प्रौद्योगिकी की स्थापना की है। ठीक है, इससे बेनिफिट क्या होगा? नवाचार को सुविधाजनक बनाया जा सकेगा और फिनटेक के क्षेत्र में चुनौतियों और अवसरों के पहचान को पहचान करने में जो है इसकी मदद की जा सकेगी। तो इसका मुख्य उद्देश्य है। और इसका कार्य क्या होगा फिनटेक का, ये भी आप देख लीजिएगा। फिनटेक जो डिपार्टमेंट है इसका कार्य क्या होगा? फिनटेक पर अंतर नियामक और अंतर्राष्ट्रीय समन्वय से संबंधित सभी मामलों को विभाग द्वारा निपटाया जाएगा और यह आरबीआई के सीएडी को रिपोर्ट करेगा। दूसरा कार्य है विभाग नीतिगत हस्तक्षेपों में सहायता कर सहायता के लिए फिनटेक पर आगे के शोध के लिए एक रूपरेखा भी तैयार करेगा। ठीक है, तो ये इसके फिनटेक के कार्य होंगे, काम होंगे। उसके बाद में देखिएगा, उत्तर प्रदेश सरकार ने नेपाल सीमा के पास में स्थित चार गांवों को राजस्व गांव घोषित किया है। कौन सा इनमें से नहीं है?
भवानीपुर इसमें शामिल है, तेड़िया शामिल है, डाकिया इसमें शामिल है। चार गांव थे टोटल, जिसमें से तीन आपके ऑप्शन में है, मंडवा इसमें शामिल नहीं है। तो आपका जो चौथा गांव है उसका नाम है बीछिया। क्या नाम है? बीछिया। ये टोटल चार गांव है जिसको हाल ही में यहाँ पर जो है इन चारों गांवों को यहाँ पर राजस्व गांव घोषित किया गया है और ये चारों नेपाल की सीमा के पास में स्थित है। ये भी आपको ध्यान रखना है। जो बहराइच जिला है उसी की मिहिनपुरवा तहसील में स्थित है। ठीक है, यहाँ पर देखिएगा इन गांवों में वंतांगिया समुदाय के लोग रहते हैं और ब्रिटिश शासन के दौरान वंतांगिया समुदाय के लोगों को म्यांमार से पेड़ लगाने के लिए लाया गया था। अब यहाँ पर इस निर्णय से क्या होगा, यानी कि इनको जो यहाँ पर प्रशासनिक गांव मतलब राजस्व गांव का के लिए चुना गया है, तो इनको बेनिफिट क्या होगा यहाँ पे इन गांवों के लोगों को। इस निर्णय से क्या होगा कि गांव के लोगों को सभी जितनी भी सरकारी योजनाएं हैं उनका लाभ मिल सकेगा। ठीक है, अब ये तो हो गया, आपको एक और चीज़ ध्यान रखनी है, राजस्व गांव होता क्या है। ठीक है, देखिए राजस्व गांव क्या होता है, एक राजस्व गांव परिभाषित सीमाओं के साथ एक छोटा प्रशासनिक क्षेत्र होता है, इसमें कई बस्तियां हो सकती है। प्रत्येक राजस्व गांव का जो मुखिया है एक ग्राम प्रशासनिक अधिकारी होता है। तो ये यहाँ पर परिभाषा है राजस्व गांव की। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट देखिएगा, हाल ही में ऑन टाइम प्रदर्शन के लिए जारी वैश्विक सूची में भारत का कौन सा हवाई अड्डा आठवें स्थान पर रहा है? करेक्ट आंसर होगा चेन्नई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। यहाँ पर ऑन टाइम प्रदर्शन की जो ये वैश्विक रिपोर्ट है उसके अंदर पहले स्थान पर रहा है मियामी हवाई अड्डा जो संयुक्त राज्य अमेरिका का है। उसके बाद में दूसरे स्थान पर फुकुओका फुकुओका हवाई अड्डा जो जापान में है। तीसरे पर हानेडा हवाई अड्डा जापान का और आठवें नंबर पर हमारा भारत का चेन्नई हवाई अड्डा रहा है। ठीक है, उसके बाद में अगला अपडेट है, केंद्रीय मंत्र जो रेल मंत्रालय है इसने कहाँ पर स्थित केवड़िया रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर एकता नगर रेलवे स्टेशन करने को मंजूरी दे दी है। तो केवड़िया रेलवे स्टेशन स्थित है आपका नर्मदा गुजरात में। गुजरात का जो नर्मदा डिस्ट्रिक्ट है उसी के अंदर ये स्थित है केवड़िया रेलवे स्टेशन, जिसका नया नाम एकता नगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। अगला अपडेट है, रतन टाटा की जो जीवनी है जिसका नाम है Ratan N Tata the authorised biography नवंबर में रिलीज होने वाली है। यह किसने लिखी है? तो यहाँ पर देखिएगा तो सही आंसर है थॉमस मैथ्यू हो जाएगा। जो रतन प्रसिद्ध उद्योगपति है भारत के रतन टाटा, ठीक है, उनकी ये बायोग्राफी है और ये नवंबर में जारी होने वाली है 2022 में, इसी साल, ठीक है। और इसका लेखक कौन है? डॉक्टर थॉमस मैथ्यू है, ठीक है, लेखक आपको ध्यान रखना। नेक्स्ट है, हाल ही जारी गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स 2022 की सूची में कौन सा सही नहीं है?
गोल्डन ग्लोब अवार्ड्स की सूची जारी हो चुकी है, इसमें जो मिलान सही नहीं है वो हमको देखना है। पहला ऑप्शन आपका बेस्ट फिल्म ड्रामा के लिए जो अवार्ड मिला है द पावर ऑफ डॉग को मिला है, बिल्कुल सही है। बेस्ट एक्टर ड्रामा का जो अवार्ड मिला है वो विल स्मिथ को मिला है, तो ये भी आपका सही है। और जो यहाँ पे बेस्ट एक्ट्रेस ड्रामा के लिए जो अवार्ड मिला है वो निकोल किडमैन को मिला है, तो ये भी आपका सही है। तो यहाँ पर बेस्ट डायरेक्टर का जो अवार्ड है ये हंस जिमर को मिला है, ये आपका रॉन्ग है। ठीक है, तीनों ऑप्शन सही है, चौथा वाला रॉन्ग है। चलिए थोड़ा पूरी लिस्ट पर यहाँ पर नज़र डाल लेते हैं। देखिए यहाँ पर बेस्ट फिल्म का ड्रामा की कैटेगरी में यहाँ पर नाम ध्यान रखना है द पावर ऑफ डॉग, और यहाँ पर बेस्ट एक्टर जो ड्रामा की कैटेगरी में विल स्मिथ है, और एक्ट्रेस जो ड्रामा की कैटेगरी में निकोल किडमन है। इसके अलावा जो बचे हुए हैं बेस्ट एक्टर कॉमेडी म्यूजिकल में यहाँ पर जोनाथन लॉर्सन है। उसके अलावा यहाँ पर आप देख लीजिएगा लिस्ट, हम बेस्ट डायरेक्टर का जो अवार्ड है उसकी बात कर रहे थे, तो ये जेन कैंपियन को दिया गया है बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड। ठीक है, किसको? जेन कैंपियन को दिया गया है। तो उसके बाद में देखिएगा अगला अपडेट अपना, राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस किस दिन को मनाया जाता है? तो आपका करेक्ट आंसर होगा 11 जनवरी को राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट अपडेट है, किस संस्था ने बच्चों के खिलाफ अपराध और हिंसा का मुकाबला करने के लिए करने की दिशा में अपने काम के लिए एक सिल्वर श्रेणी में स्कोच अवार्ड जीता है? तो इस बार का जो स्कोच अवार्ड है सिल्वर कैटेगरी का, वो फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी ने जीता है। किसने? फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी ने जीता है। देखिए यहाँ पर इन्होंने ये जो अवार्ड है ये जीता है बच्चों के खिलाफ अपराध और हिंसा का मुकाबला करने की दिशा में इनका जो काम था, उनका जो योगदान था, उसी के लिए इनको ये अवार्ड दिया गया है, Skoch award forensic science laboratory को। ठीक है, नेक्स्ट है, हाल ही में दिसंबर महीने का जो ICC player of the month है वो किसे घोषित किया गया है? एजाज पटेल आपका करेक्ट आंसर होगा। ICC player of the month दिसंबर माह की बात हो रही है, हर माह ये घोषित किए जाते हैं। दिसंबर 2021 के लिए जो यहाँ पर चुने गए हैं एजाज पटेल चुने गए। भारतीय मूल के प्लेयर हैं, न्यूजीलैंड की तरफ से खेलते हैं। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना। अगला अपडेट है, देश की स्वतंत्रता को 75 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में किस राज्य में दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाएगा? तो करेक्ट आंसर होगा राजस्थान में। देखिए यहाँ पर जो राजस्थान है वहाँ पर दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज जो है ये पहनाया जाएगा। अभी 15 जनवरी को जो है ये पहनाया जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। हाल ही जो हमारे स्वतंत्रता के 75 साल पूरे हैं उसी उपलक्ष्य में ये यहाँ पर स्थापित किया जाएगा।
According to the information from reliable source, यहाँ पर अगर मैं बात करता हूँ तो इसका जो स्थापना राजस्थान में वो कहाँ किया जाएगा? Jodhpur national highway near Jaisalmer military station. तो यहाँ पर जो जैसलमेर जो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट है राजस्थान का, वहीं पर जो है इसका स्थापना किया जाएगा जोधपुर नेशनल हाईवे पर, ठीक है। ये इसका फ्लैग का जो है लॉन्ग और वाइड है, 225 फीट लॉन्ग है और 150 फीट वाइड है ये। इसका वेट भी यहाँ पर दे रखा है 1000 केजी का ये जो है वेट है। और किसके द्वारा बनाया गया है? खादी ग्राम उद्योग के द्वारा इसको बनाया गया है, ठीक है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। इससे पहले भी आपने, आपको मैंने बताया था, इससे पहले जो लेह है जम्मू के अंदर, वहाँ पर भी जो है एक दुनिया का सबसे बड़ा जो है झंडा फहराया गया था और मुंबई में भी लगाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर ये चीज़ ध्यान रखना है आपको, जो लेह लद्दाख था वहाँ पर लगाया गया था लास्ट टाइम पे, अक्टूबर में लगाया गया था, ठीक है। वो जो गांधी जयंती थी उस उपलक्ष्य में यहाँ पर जो गांधी जी का एक सौ बावनवा बर्थ एनिवर्सरी था उस दौरान यहाँ पर ये वर्ल्ड लार्जेस्ट नेशनल फ्लैग जो है खादी क्लॉथ का बना हुआ था, जो कि लेह लद्दाख में स्थापित किया गया था। उसके बाद में देखिएगा नेक्स्ट है, हाल ही में निरामय परियोजना को किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो ये किया गया है असम के द्वारा। निरामय परियोजना की यहाँ पे बात हो रही है। देखिए निरामय परियोजना जो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन है असम का, इसने एक गैर लाभकारी संगठन पिरामल स्वास्थ्य और सिक्कों के सहयोग से असम में सार्वजनिक स्वास्थ्य सेवा को डिजिटलाइज करने के लिए पायलट प्रोजेक्ट निरामय शुरू किया है। तो यहाँ पर जो यहाँ गैर लाभकारी संगठन है पिरामल और जो सिक्को है, सिस्को है, ठीक है, इन दोनों के सहयोग से यहाँ असम सरकार ने इस निरामय प्रोजेक्ट को शुरू किया है, यहाँ की जो स्वास्थ्य सेवा है उसको डिजिटल करने के लिए, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या है? जमीनी स्तर पर स्वास्थ्य प्रणाली को मजबूत करना और स्वास्थ्य सेवा के साथ साथ स्वास्थ्य सेवा की गुणवत्ता में सुधार करना इसका उद्देश्य है, ठीक है। अगला अपडेट देखिएगा, निम्न में से किस मंत्रालय ने हाल ही में पासपोर्ट सेवा कार्यक्रम के दूसरे चरण के लिए टीसीएस के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है? तो ये टीसीएस के साथ जो ये समझौता किया है ये विदेश मंत्रालय ने किया है। आंसर होगा आपका डी वाला ऑप्शन। नेक्स्ट अब बात करते हैं जो आज की क्विज है, इसका आंसर लिखना आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। देखिए क्वेश्चन है कि भारत ने कोंकण शक्ति 2021 नामक जो अभ्यास आयोजित किया था वो किस देश के साथ किया था, ये आपसे यहाँ पर पूछा गया। तो जो भी करेक्ट आंसर है लिखना आपको नीचे कमेंट बॉक्स में। सो अच्छी थी आज की current affairs. I hope आपको वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर जरूर कीजिएगा। आज की इस वीडियो में इतना ही है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। धन्यवाद।